तो स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में। मुझसे रिक्वेस्ट की गई थी क्वेश्चन पेपर के लिए को करिकुलर का, तो ये आपका क्वेश्चन पेपर है food nutrition and hygiene का। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन वगैरह। यहाँ पे पूरी आपको डिटेल दी गई है कि कैसे आपको इसे फिल करना है, आप इसे एक बार पढ़ लें। ओके, तो फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, दूध पनीर और दही समूह डैश हेतु महत्वपूर्ण है। और English में भी है कि अगर किसी को English में ज़रूरत हो तो वो भी देख सकता है। ये किसी बच्चे से लिया था मैंने, तो आप एक बार चेक कर सकते हैं। ये क्वेश्चन है आपका, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन है आपका, फल एवं सब्जियां सामान्यतः प्राप्ति का अच्छा स्रोत माने जाते हैं, वसा, तेल, विटामिन और खनिज लवण, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट। देन आपको fruit and vegetables are usually considered as good source of dash. Third question this, निम्नलिखित में से कौन से भोज्य पदार्थ आहारीय रेशा प्रदान करते हैं? Which of the following food items provide dietary fibre. Then आपका है फोर्थ है recommended dietary allowance, allowance of calcium ICMR 2024 pregnant women is. एक गर्भवती स्त्री हेतु कैल्शियम की प्रस्तावित आहारीय मात्रा 2020 के अनुसार कितना है? तो आप ऑप्शन देख सकते हैं। देन आपका फिफ्थ क्वेश्चन है recommend dietary allowance of iron ICMR 2024 of 15 years old girl. एक 15 वर्षीय बालिका हेतु लोहे की प्रस्तावित आहारीय मात्रा कितनी होती है 2020 के अनुसार? सिक्स क्वेश्चन है आप ICMR 2020 के अनुसार एक धात्री मात्रा हेतु कैल्शियम की दैनिक कैल्शियम की दैनिक आवश्यकता कितनी होती है? तो यहाँ पे दे रखा है। सेवन्थ क्वेश्चन आपका, the diet containing all nutrients in the correct proportion is called. वह आहार जिसमें सभी पोषक तत्व सही हैं, ये रहा आपका ऑप्शन। देन आपका एट क्वेश्चन है, यूनिसेफ की सहायता का बड़ा क्षेत्र पूर्ण करती है। एनीमिया का लक्षण क्या है? Symptoms of anaemia is are. Then आपका क्वेश्चन नंबर टेन है, मिड डे मील कार्यक्रम के लक्ष्य क्या हैं? English वाले भी देख सकते हैं अपना। The aims of mid day meal programme is are dash. A substance needed by the body for growth, energy repair and maintenance is called a dash. शरीर की वृद्धि, ऊर्जा मरम्मत एवं भरण पोषण हेतु जो तत्व चाहिए वो क्या कहा जाता है? शर्करा में पाए जाने वाला पोषक तत्व क्या है? कार्बोहाइड्रेट। देन है मानव शरीर में जल की प्रतिशत कितनी होती है? वैसे तो सेवेंटी परसेंट यहाँ पे लगा रखा है, बट मैंने देखा तो सिक्सटी से सिक्सटी फाइव परसेंट दे रखा है। देन फोर्टीन है डैश मानव शरीर को कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन से मिलने वाली ऊर्जा से दुगनी ऊर्जा प्रदान करता है वसा। भोजन का वह तत्व जो संक्रमण से लड़ने में हमारे शरीर की सहायता करता है। शरीर में हीमोग्लोबिन निर्माण हेतु डैश की आवश्यकता होती है। थायराइड की कार्य प्रणाली को नियंत्रित करने वाला खनिज लवण है। The mineral which controls the function of thyroid is. हमारे शरीर के शारीरिक तापक्रम को स्थित बनाने में सहायता करता है। Jaggery is a good source of गुड़ का डैश एक अच्छा स्रोत है। देन आपका खनिज लवणों का सर्वाधिक एकत्रीकरण।
निम्नलिखित में से कौन सा वनस्पति मूल्य का प्रोटीन स्रोत है? शिशुओं में प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट की हीनता से हो जाता है। उसके बाद आहार नियोजन के लाभ हैं। मैंने इसके आंसर किए नहीं हैं, मैं आंसर जल्दी इसका करा दूंगी। केवल कोलेस्ट्रम एवं माँ के दूध को पिलाना कहा जाता है। गर्भावस्था के दौरान कोशिकाओं को तीव्र विस्तार हेतु डैश की अत्यधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। 26 नंबर क्वेश्चन आपका ये, माँ का गर्भकालीन पोषण स्वास्थ्य गर्भावस्था हेतु महत्वपूर्ण है क्योंकि यह एक विकास, इस विकास को डैश निश्चित करता है। गर्भावस्था के दौरान शारीरिक क्रियाशील के परिणामों शामिल है। जीवन के प्रथम 12 माह में माँ का दूध प्रस्तावित किया जाता है क्योंकि यह शिशु को पूर्ण पोषण और डैश प्रदान करता है। देन आपका विश्व स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? केंद्रीय खाद्य एवं तकनीकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी? आईसीडीएस की सेवाओं में शामिल हैं। देन है आपका कुपोषण के प्रभाव है। पेलेग्रा के तीन डी से अभिप्राय है। उच्च रेशे युक्त आहार में यह शामिल नहीं है। विटामिन सी का प्रचुर स्रोत है। ग्लाइकोजन का ग्लूकोज में परिवर्तित होना डैश हार्मोन, हार्मोन पर निर्भर करता है। नवजात शिशु को कोलेस्ट्रॉल क्या करना चाहिए, नहीं देना चाहिए, ऑप्शन आप देख सकते हैं। पीलिया रोगी की आंखें हो जाती हैं। कबूतर जैसी छाती में डैश पाई जाती हैं। स्वास्थ्य वह स्थिति है जिसमें डैश अत्यधिक पोषण से हो जाते हैं। कब्ज के दुष्परिणाम हैं। कोई भी व्यक्ति इस कारण न्यून भार हो सकता है। डायरिया में वर्जित भोज्य पदार्थ हैं। रक्त में बिलरुबिन के बढ़ने से हो जाता है। मधुमेह के लक्षण हैं। संतृप्त वसा से प्रचुर आहार में निम्न में से किस रोग से संबंधित हो सकता है? ईस्ट एक अच्छा स्रोत है। समेकित बाल विकास सेवा योजना। कोलेस्ट्रॉल के दो रूप क्या हैं? निम्नलिखित में से कौन सी वसा अधिक अच्छी है और उसको अवसर लिया जाना चाहिए? कार्बोहाइड्रेट के दो रूप क्या हैं? आयोडीन की हीनता में इनसे क्या हो सक जाता है? दूध का डैश, दूध का डैश निम्न स्रोत है। कोलेस्ट्रम बहुत अच्छा होता है क्योंकि यह डैश से भरपूर है। रेशा शरीर के किस कार्य को सुगम बनाने के लिए महत्वपूर्ण है? वसा का एक ग्राम कितनी कैलोरी प्रदान करता है? रक्त के जमने हेतु विटामिन आवश्यक है। व्यायाम किस प्रकार किसी गर्भवती स्त्री को लाभ प्रदान करता है? गर्भावस्था के दौरान निम्न में से कौन सी स्थितियों में तत्काल चिकित्सकीय सहायता की आवश्यकता होती है? गर्भावस्था की जटिलताओं के संयोग को डैश द्वारा कम किया जा सकता है। अपर्याप्त न होने अथवा विलंब से होने वाले जन्मपूर्ण देखभाल से हो सकता है।
प्रारंभिक हजार दिनों की महत्वपूर्ण अवस्थाएं क्या हैं? एक बच्चे के लिए प्रारंभिक हजार दिन महत्वपूर्ण माने जाते हैं, इसलिए क्योंकि संतुलित आहार को प्रभावित करने वाले तत्व क्या हैं? दालों के खमीरीकरण से बढ़ जाता है। स्वस्थ आंखों हेतु विटामिन डैश से प्रचुर आहार बच्चों को देना चाहिए। पीलिया रोगियों हेतु यह प्रस्तावित किया जाता है। डायरिया में निम्नलिखित में से कौन सा तरल पदार्थ आहार निर्धारित किया जाता है? उच्च रक्तचाप हेतु निम्नलिखित में से कौन से कारक उत्तरदायी हैं? मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? मधुमेह रोगियों का उपचार डैश द्वारा किया जाता है। वयस्क हेतु सामान्य सिस्टोलिक व डायस्टोलिक रक्तचाप है। शरीर निर्माणकारी पौष्टिक तत्व है। कम रेशेयुक्त आहार के रोग डैश रोगी रोगियों को बताता है। एक स्वस्थ संतुलित आहार कौन सा तथा तत्व कब्ज में सहायता करता है? आईसीएमआर के अनुसार गर्भावस्था में अतिरिक्त ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कैल्शियम के अवशोषण हेतु यह पोषक तत्व आवश्यक है। मानव शरीर के लिए आवश्यक वसीय अम्ल क्या है? कौन सा व्यक्ति समूह प्रोटीन ऊर्जा कुपोषण के प्रति अत्यधिक संवेदनशील है? बॉडी मास इंडेक्स बीएमआई ज्ञात करने का सूत्र पूर्ण कीजिए। तो त्वचा या फ्रेनोडर्मा किस पोषक तत्व की कमी से होता है? महिलाओं में सामान्य हीमोग्लोबिन स्तर क्या है? ज्वर में शारीरिक परिवर्तन होते हैं। बुखार में आहार प्रस्तावित है। बीमारियों के विरुद्ध लड़ने हेतु शरीर की क्षमता को कहते हैं। एड्स रोगी मानव शरीर के किस तंत्र को प्रभावित करता है? निम्नलिखित में से कौन सा जल आ, कौन सा जल में घुलनशील विटामिन है? किस रक्त समूह का व्यक्ति सार्वभौमिक दाता हो सकता है? हल्दी प्रतिरक्षा बढ़ाने वाला खाद्य पदार्थ है क्योंकि इसमें डैश गुण है, सॉरी गुण है। धात्री माता को प्रतिदिन डैश कैलोरी अतिरिक्त आवश्यकता होती है। दूध के अतिरिक्त शिशु के आहार में कौन सी भोज्य पूरक को शामिल करना चाहिए? मोटापे की महामारी के मुख्य कारण क्या है? विडाल टेस्ट का परीक्षण करने हेतु डैश किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन से रोग दूषित भोजन और पानी से प्रसारित होते हैं? समेकित बाल विकास सेवा का लक्ष्य बच्चों को बहुत सी सेवाएं प्रदान करना है, जिसमें शामिल है। राष्ट्रीय घेंघा निमंत्रण कार्यक्रम के लक्ष्य हैं। गाजर डैश प्राप्ति का सस्ता, आसानी से प्राप्य और सुलभ स्रोत है। खट्टे फल डैश का उत्कृष्ट स्रोत है। फिलहाल के इतने ही, धन्यवाद।